हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे यूट्यूब चैनल में। और जैसा कि कल पिछले वीडियो में हमने भौतिक परिवर्तन और रसायन विज्ञान क्या होता है ये पढ़ा था, और आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे रासायनिक परिवर्तन, जिसमें कि आप देखेंगे कि किस प्रकार से रासायनिक परिवर्तन होगा। रासायनिक परिवर्तन को हम केमिकल चेंज भी कह सकते हैं दोस्तों। देखेंगे आप लोग कि ऐसे परिवर्तन जिनमें पदार्थों के गुणों के साथ साथ उनके संगठन एवं भार में भी परिवर्तन हो जाता है तथा एक नए पदार्थ का निर्माण होता है, ये क्या कहलाता है? रासायनिक परिवर्तन कहलाता है। समझिए दोस्तों आप लोग कि ऐसा परिवर्तन जिनमें पदार्थों के गुण, पदार्थों के गुण जिनमें जो पदार्थ के जो गुण होंगे, गुणों के साथ साथ उनके संगठन, क्या बोला, संगठन एवं भार में परिवर्तन हो जाएगा दोस्तों। मतलब उसका भार भी परिवर्तन होगा, उससे जब भी मिलेगा एक नए पदार्थ का भी निर्माण भी होगा। क्या कहलाएगा? रासायनिक परिवर्तन। यानी और उसके बाद देखिएगा दोस्तों कि रासायनिक परिवर्तन स्थायी होता है, मतलब अस्थायी नहीं होता है, स्थायी हो जाता है। यानी परिवर्तन हो गया तो उसके बाद दूसरा पदार्थ न, पहले वाला पदार्थ नहीं मिलेगा। इसमें एक नया पदार्थ उत्पन्न होता है जिसका रासायनिक संगठन मूल पदार्थ के संगठन से बिल्कुल भिन्न होता है। यानी कोई पदार्थ है और उसको हम केमिकल चेंज हो रहा है उसमें, तो पहले के जो उसके मूल जो संगठन थे, प्रॉपर्टीज थी, गुण थे, वो नए पदार्थ से भिन्न होगा बिल्कुल। जैसे और सिंपल सी भाषाओं में इसको हम पूरा ये कर सकते हैं कि ऐसा परिवर्तन जो दोबारा न मिल सके, सीधे से ऐसा परिवर्तन जो दोबारा न मिले उसे क्या कहेंगे? रासायनिक परिवर्तन। ठीक है दोस्तों, रासायनिक परिवर्तन कैसा होता है? रासायनिक परिवर्तन स्थायी परिवर्तन है। फिर से समझ लेते हैं एक बार इसको हम कि ऐसे परिवर्तन जिनमें पदार्थों के गुणों के साथ साथ उनके संगठन एवं भार में भी परिवर्तन हो जाता है तथा एक नए पदार्थ का निर्माण होता है। कौन सा परिवर्तन कहलाता है? रासायनिक परिवर्तन कहलाता है। रासायनिक परिवर्तन स्थायी होता है। इसमें एक नया पदार्थ उत्पन्न होता है जिसका रासायनिक संगठन मूल पदार्थ के संगठनों से बिल्कुल भिन्न होता है। जैसे मैग्नीशियम का जलना, दोस्तों मैग्नीशियम को जो जलती है। अब दोस्तों एक बात बताइए कि मैग्नीशियम कोई रिबन है, अब वो जल गया तो जलने के बाद तो वो राख बन जाएगा, तो राख से क्या हम फिर से मैग्नीशियम रिबन को प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों? नहीं कर सकते। ठीक, फिर लोहे में जंग लगना, अगर लोहे में जंग लग गई तो क्या जो लोहा गल गया या जंग खराब हुआ पदार्थ, क्या उससे हम फिर से लोहा प्राप्त कर सकते हैं? नहीं कर सकते। नहीं कर सकते यानी रासायनिक परिवर्तन। चौथा ऑप्शन है, चौथा हमारा एग्जाम्पल है मोमबत्ती का जलना। तो मोमबत्ती अगर जल गई तो उससे फिर दोबारा प्राप्त कर सकते हैं? नहीं। कच्चे फल का पकना, अगर आपने कच्चे फलों को पका दिया तो क्या पके हुए फलों को आप कच्चा बना सकते हैं? बिल्कुल नहीं बना सकते। तो ये हमारा कैसा परिवर्तन होगा? स्थायी परिवर्तन दोस्तों, ठीक है। शरीर में भोजन का पाचन, मान लीजिए आपने रात में भोजन किया और उसका पाचन हो गया आपके छोटी आंत में, तो अगर आपका शरीर में भोजन किया वो पाचन हो गया तो क्या उस पचे हुए भोजन से आप फिर से वो भोजन का निर्माण कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते। तो कह सकते हैं ना, ये एक रासायनिक परिवर्तन जो है एक स्थायी परिवर्तन होता है। उसके बाद अंगूर के रस का किण्वन, ईंधन का जलना, ईंधन मान लीजिए जल गया तो क्या जले हुए जो पार्ट्स बचे हुए हैं उससे आप फिर से ईंधन प्राप्त कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते। भोजन का पकना, आपने भोजन को पका दिया तो क्या आप पके हुए भोजन को पिछली तरह से वापस कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते दोस्तों। तो ये हमारा क्या होता है? रासायनिक परिवर्तन। यानी रासायनिक परिवर्तन के अंतर्गत हम ये से सीखे कि कोई भी एक नया पदार्थ बनेगा। अच्छा ये बताइए, अब कच्चे फल पक गया तो पके हुए फल में क्या कच्चे फलों की प्रॉपर्टीज होंगी? बिल्कुल नहीं होंगी। मान लीजिए जैसे आम है, आम कच्चा आम रहेगा तो काफ़ी ज़्यादा खट्टा होता है, अब पकने के बाद वो मीठेपन पे आ जाता है, आता है। तो आप क्या मीठे हुए आम, जो मीठा आम है उसको आप खट्टा कर सकते हैं पिछली तरह से? बिल्कुल नहीं कर सकते। यानी मूल, जो मूल उसके संगठन होंगे उसमें आप परिवर्तन नहीं कर सकते। ऐसे ही परिवर्तन को हम क्या कहते हैं दोस्तों? रासायनिक परिवर्तन। फिर से समझा देते हैं आपको, एक बार फिर से देख लीजिए कि ऐसे परिवर्तन जिनमें पदार्थों के गुणों के साथ साथ उनके संगठन एवं भार में भी परिवर्तन हो जाता है, मतलब उनका भार भी परिवर्तन हो जाएगा। तथा भार कैसे, अब मैग्नीशियम रिबन लिए तो बड़ा रहेगा, जल के जो कि कम हो जाएगा, राख बन जाए तो कम ना हो जाएगा। ईंधन का ईंधन का जलना, मान लीजिए ईंधन लकड़ी लेके आए पाँच किलो या पाँच के जी लकड़ी लेके आए तो जल के वो राख होने का क्या वो एक किलो के बराबर होगा? नहीं। तो उनके भार में भी परिवर्तन हो जाता है और तथा एक नए पदार्थ का निर्माण होता है। ऐसे परिवर्तन क्या कहते हैं दोस्त? रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो हो सकता है आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो और आज इतना ही रहने देते हैं दोस्तों। इसके आगे कल हम देखेंगे पार्ट थ्री में। ठीक है दोस्तों, और कल से हम स्टार्ट करेंगे रासायनिक अभिक्रियाएँ और उनके आगे प्रोसेस पूरा स्टार्ट कर देंगे। तो आप अपने दोस्तों तक और आप एक कॉपी बना लें जिसको भी 2023 में एग्जाम देना है, जिसका यूपी बोर्ड का कक्षा दसवीं का, वो एक कॉपी बना ले और इन्हीं सबको बार बार वो पढ़े और रिवीजन करे। ना समझ में आए तो वीडियो को फिर दोबारा देखें, वीडियो को स्किप करके मत देखिए, बिल्कुल स्थायी से देखिए, आराम से देखिए, जिससे कि आपको ये वीडियो और हमारा जो दिया हुआ कंटेंट आपको समझ में आ सके। ठीक है दोस्तों, तो आज रहने देते हैं यहाँ तक। जय हिंद दोस्तों।